Hello, good morning जी, कैसे हो आप सब? Main Shanti Swagat Karti hun apne YouTube channel gaon ki Shanti में। तो मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। और प्लीज़ आप सबसे हाथ जोड़ के एक ही निवेदन है कि video को आप सब प्लीज़ पूरा देखिएगा। आज जो है हमारे यहाँ धनुष यज्ञ है, मतलब आज के दिन राम जी ने आ, सीता माता का स्वयंवर में धनुष जो है शिव जी की धनुष तोड़ी थी, तो इस उपलक्ष्य में हमारे यहाँ मेला लगता है। तो आप सबको भी हैप्पी धनुष यज्ञ। और यहाँ पे मैं भगवान जी को भोग लगा रही हूँ। बेटी सुबह से ही जैसे जगी तब से बोल रही है, मम्मी प्लीज़ वो मिठाई चढ़ा दो ना, मम्मी प्लीज़ मिठाई चढ़ा दो ना। मतलब समझ सकते हैं बच्चों का एक्साइटमेंट बढ़ जाता है। आज जो है वो अचानक से हमारे घर में, मतलब अचानक से नहीं, मतलब आज के दिन ही माता रानी की पूजा होती है, दाल की पूड़ी वगैरह वो सब मैं आगे बात करूंगी तो वो सब होता है। तो अभी मैं यहाँ पे भगवान जी को सुबह सुबह भोग लगा रही हूँ और जल्दी से ये काम ख़त्म करके और फाइनली मैं जो हूँ वो जाने वाली हूँ किचन में। और झटपट से देखिए मैं, क्योंकि आज पूरे किचन की ना खाना बना के झट से सफाई करनी है, तो यहाँ पे गोभी, शिमला मिर्च, आलू ये सब मैंने काट लिया है और मैं बनाने वाली हूँ। तहरी की तरह बनती है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप सभी बनाती होंगी, जब भी जल्दबाजी होगी तो झटपट से कुछ नहीं तो इसको बना लिया। इसके बाद मैंने यहाँ पे सारी सब्जियाँ डाल दी, भून गई तो इसमें मैंने हरे मटर जो है वो छील के रखे थे वो डाल दिया। और इसको डालने के बाद इसमें मैं डालूँगी हल्दी, मसाला और नमक और अपने टमाटर। उसको डालने के बाद मैंने इसमें चावल डाल दिया और पानी डाल दिया और कुकर की सीटी लगा देंगे और फटाक से झटाक से एकदम चटपट सी बन के जो है वो तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए एकदम खिली खिली, थोड़ा सा गीला गीला है क्योंकि नया चावल जो है आजकल हमारे यहाँ बन रहा है। अच्छा लगता है ना ठंडियों में गीला गीला नरम नरम नया चावल। तो बना बताइएगा ज़रूर कि कैसी बनी है। और उसके बाद मैं अब करने वाली हूँ अपने जो है वो किचन की सफाई। तो यहाँ देख लीजिए बर्तन वाला जो स्टैंड है पूरा आपको खाली खाली दिख रहा होगा, क्योंकि आज की जो पूजा होती है वो होली दिवाली की तरह सफाई होती है। एक चम्मच से, चाकू से सब कुछ धोया जाता है। ये हमारा फर्श है, मैं इसीलिए नहीं दिखाती क्योंकि मेरा फर्श ना ही मिट्टी है और ना पूरा टूटा फूटा है। तो यहाँ भी मैंने पोछा मार दिया है, हालांकि पोछा मारने से भी नहीं साफ़ हो पाता है। यहाँ पे इतने सारे जो बर्तन आप देख रहे हैं ना, कटोरी, गिलास, चम्मच, आज सब कुछ धोया जाता है क्योंकि माता रानी की पूजा बहुत सफाई के साथ की जाती है। तो ये देख लीजिए मैंने इतने सारे जो बर्तन है, गैस का चूल्हा है, सबको टाइम से बना के खिला दिया। और यहाँ पे मैंने धो के रख दिए हैं। हल्दी, नमक, तेल जितना भी आज यूज़ होता है ना, सब कुछ एकदम साफ साफ, मतलब नया खरीद के आता है, वही माता रानी की जो पूजा में है वो यूज़ होता है। तो यहाँ पे ला के रख दिया।
हेलो, कैसे हो आप सब? फाइनली मुझे अब जाके थोड़ा सा टाइम जो है वो मिला है, आ, क्योंकि आज जो है हमारे गांव में मेला है और उसके साथ साथ आज हमारे यहाँ माता हर हरियाली माता बोलते हैं या फिर हरिहरी माता बोलते हैं, ऐसे बोलते हैं तो उनकी पूजा होती है। पूरा मतलब सुबह से क्लीनिंग में लगी थी, पूरा साफ़ सफाई की। गुलाब जामुन जो है वो इस बार मैंने बनाया नहीं, हालांकि खजुली बनाई है जो खाजा वाली गुड़ वाली होती है। शेयर ज़रूर करूँगी आप सबके साथ। जो गुड़ की खुजली होती है उस मतलब मुँह में ही सोच के पानी आ जाता है, क्योंकि <clears throat> हमारी दादी नानी बनाती थी तो ये बोले कि हमनियों के यहाँ बनत रहा मेला में, तो फिर मैंने सोचा कि अरे जो बोल दिया तो फिर तो मुझे बनाना पड़ेगा। तो मेला इस साल नहीं लगा है उतना बड़ा, लेकिन तो लेके अपने चेहरे पे स्माइल प्लीज़ प्लीज़ कर लीजिए मेरे चैनल को subscribe, याद से बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि नोटिफिकेशन जल्दी से आप सबको मिलता रहे। जब भी मैं आज मैंने फाइनली ये जो है वो स्वेटर पहन लिया है। बहुत दिन से आप बोल रहे थे दीदी आपके यहाँ स्वेटर ठंडी नहीं है क्या? नहीं, ठंडी बहुत ज़्यादा है। आ, क्या होता है ना कि मैं स्वेटर पहनने में घबराती हूँ, मतलब शुरू से ही मेरी आदत है मैं शॉल ओढ़ती हूँ ज़्यादा, स्वेटर पहनने मेरे को घबराहट जैसी होने लगती है। तो आज मोटू मोटू सी भी लग रही हूँ। हालांकि मैंने इस महीने में दो महीनों के अंदर मैंने अपना छः से सात किलो तक वज़न कम किया है, वो भी बिना किसी सप्लीमेंट, मतलब बिना किसी दवाई के या फिर बिना किसी ऐसे नींबू पानी ये सब बिना किए। तो मैं जल्दी शेयर करूँगी अगर आप सब जानना चाहती हैं तो मैंने कैसे किया। और अभी तो मैंने कोई लाइनर वगैरह कुछ नहीं लगाई। आप सब बोलते हैं कि मेकअप करें, मेकअप लाइनर, मेरा मेरा देख लीजिए चेहरा ही उदास लगने लगता है। बहुत से लोग काजल के शौकीन होते हैं, बट मैं थोड़ी सी लाइनर, अब मैं क्या क्या बातें करने लगी। यहाँ पे पूजा मुझे करना है तो आज जल्दी से मैंने खाना वाना सब निपटा दिया और अभी मैं जा रही हूँ साग ले आने, मतलब साग, हरी चीज़ें, घर की खेत की चीज़ें, उससे पूजा होती है। तो पहले मैं जा रही हूँ वो करके आती हूँ, फिर अभी मैं मिलती हूँ।
तो यहाँ पे जो है वो मैं जा रही हूँ। आज की जो मेन पूजा होती है वो सुख समृद्धि हरियाली की पूजा होती है, क्योंकि इस सीज़न से गेहूं बोए जाते हैं, चना, मतलब इस वाले सीज़न की खेती हो गई होती है, तो खेत से भी आता है जो हरी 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 हरितालिका, मतलब हरितालिका नहीं, माफ़ करिएगा, हरी हरी माता को या हरियाली माता को जो है वो चढ़ती है। तो यहाँ पे खेत से भी आया हुआ है और मैं घर से भी जो मटर है, नई फसल जो है वो चढ़ती है। इस मान्यता है कि ऐसे पूरे एक साल में हमारे यहाँ अनाज की कमी नहीं होती है। अन्नपूर्णा माता की कृपा हम सबके परिवार के ऊपर बनी रहती है। और कल मेरे को कमेंट भी आया था कि आपके यहाँ इतने सारे हादसे हो रहे हैं, कोई पूजा पाठ करे। हालांकि मैं पूजा तो रोज़ करती ही हूँ और मैं माता रानी की कृपा है कि बहुत बड़े बड़े जो है वो दुख आते हैं जाते रहते हैं, लेकिन अभी ये जो है वो मैं लेके घर पे जाऊंगी। उसके बाद आज गुड़ वाली खीर भी बनती है, तो मैं यहाँ पे चावल जो है उसको साफ़ कर रही हूँ, क्योंकि आ, बात हुई ये है ना कि चावल में कुछ है नहीं, लेकिन फिर भी चावल है, दाल है, जो आज सब कुछ बहुत ही सफाई के साथ देख लिया जाता है कि कुछ उसमें आ, मतलब ऐसा कंकड़ उंकड़ ऐसा है नहीं ना, तो आ, वो सब जो है आ, उसको मैं यहाँ पे निकाल रही हूँ। वहाँ पे बेटी मुझे कुछ बुला रही थी, मतलब कि मम्मी आओ आओ, वो खेल रही थी, क्योंकि उसको ना मतलब शाम का थोड़ा थोड़ा शाम का टाइम हो रहा है, तो वो आंगन में ही खेल रही थी और मैं जो हूँ यहाँ पे बैठ के काम कर रही थी, तो उसी से मैं कुछ बात कर रही थी, अरम्या अरम्या में करके उसको बुला रही थी कि आओ मुझे कुछ चाहिए था, लेके आना था। मैं सोची दाल भी उसी से मंगवा लूँ ताकि यहीं बैठे बैठे एक ही बार काम जो है वो ख़त्म कर।
तो ये देखिए, ये जो हमारा कल धान का वो जो ट्रैक्टर है ना वो पलट गया था ना, तो वो फाइनल जो है वो घर में आ गया है। ये देखिए इतना सारा जो है ये सारा आ भी गया रात को। ये कल रात को आया है, साढ़े ग्यारह बज गए इसको लेके आने में। और उसके बाद यहाँ पे ये सब रखा गया है। और क्या हुआ ना कि इसीलिए पूजा होती है कि अगला जो हमारा फसल हो बहुत अच्छा हो, इसलिए माता को, क्योंकि इस समय जो है वो फसल आ जाती है घर में और उसके बाद जो हमारा नया फसल है उसको बोया जाता है, वही फसल ही चढ़ाया जाता है, दाल वाली पूरी बनती है। वो सब मैं आप सबके साथ शेयर करूंगी। ये शुरू से ही होता है धनुष यज्ञ के दिन। हमारे गांव में भी, गांव के बगल में एक गांव था, वहाँ पे मेला लगता था, बट यहाँ बहुत बड़ा मेला लगता है। सारा बक्सा, सोफा, कूलर, टीवी, सब कुछ, छोटे छोटे मिट्टी के खिलौने वगैरह वगैरह सब कुछ मिलते हैं। इस साल थोड़ा बहुत, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा ही फीका फीका हो गया है। तो ये देखिए, ये हरियाली और इधर बसंत ऋतु के जैसा लग रहा है ना हमारा घर, एकदम अच्छा अच्छा। और मैं काली काली, मतलब मेरी साड़ी काली काली, मैं इसी कलर का है ना <laughs> और मैं धामिन धानी धानी। तो चलिए अंदर चलते हैं, आज ज़्यादा बात करने का जो है वो टाइम बिल्कुल नहीं है। तो फाइनली जो है वो सारे काम लगभग ख़त्म हो गए हैं और अब जो है खाना पीना सबको खिला दिया, बर्तन सर्तन धो दिए, सारे काम ख़त्म हो गए। फिर से मुझे नहाना पड़ेगा क्योंकि नहा के ही जो है वो फिर से पूजा जो है वो शुरू करते हैं। तो शाम का टाइम हो गया है, पूरे दिन में सारा काम ख़त्म कर ली हूँ। तो जा रही हूँ मैं नहाने और उसके बाद में पूजा। इस ब्लॉग जो ब्लॉग है वो हो जाएगा बहुत बड़ा, तो फिर आप बोर हो जाएंगे, पूरा नहीं देखेंगे और फिर जो है वो छोड़ देंगे, तो वीडियो के व्यूज़ नहीं जाते। इतनी ज़्यादा मेहनत करो तो फिर दुख भी होता है। तो मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना बेहद ख्याल रखें। और आप जानना चाहते हैं पूरी विधि तो मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं बताऊंगी कि ये पूजा जो है वो कैसे करते हैं। और मुझे अगर आप सबने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो वहाँ पे कर लीजिएगा। आपके कोई भी सवाल हो या फिर जैसे कि मैंने स्टोरी में डाली थी वो ज्वेलरी, तो वो सारी चीज़ें मैं इंस्टाग्राम पे डालती रहती हूँ, किसने दिया, कहाँ से ख़रीदा, क्या लिया क्या लिया, तो इंस्टाग्राम पे आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं एक अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सब ख्याल रखें। Subscribe, like, share, comment बहुत ही ज़्यादा कम है तो काम में लगते हैं और हम फिर से मिलते हैं। तो चलिए स्टोर रूम में आज खड़ी हूँ, स्टोर रूम में, क्योंकि यहाँ देखिए बहुत सारे सारे सामान जो है।